दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं एक बार फिर से। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको शाहजहां के बारे में पूरी जानकारी देंगे, तो बने रहिएगा शुरू से लेके अंत तक। दोस्तों, यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, हाँ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ही मत भूलिएगा ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शाहजहां का जन्म 5 जनवरी उन्नीस सौ बानवे ईस्वी को लाहौर में हुआ था। इनकी माता मारवाड़ के राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई थी। इनका मूल नाम शिहाबुद्दीन था। अहमदनगर के वजीर मलिक अंबर के विरुद्ध सफलता के बाद इसे खुर्रम खुशी देने वाली की उपाधि मिली। समकालीन इतिहासकारों ने इन्हें मुजाहिद कहा। शाहजादा ने स्वयं को इस्लाम का रक्षक घोषित किया। अहमदनगर से संधि के बाद जहांगीर ने इसे शाहजहां की उपाधि दी। शाहजहां का काल मुगल साम्राज्य का स्वर्ण युग कहलाता है। शाहजहां का पहला शिक्षक मुल्ला कासिम बेग टाबरीजी था, परंतु इस पर सर्वाधिक प्रभाव हाकिम अल गिलानी का पड़ा, जिससे शाहजहां ने चिकित्सा शास्त्र की शिक्षा पाई। इसने अपनी दादी रुकैया बेगम से भी तुर्की की शिक्षा पाई। अर्जुमंद बानो बेगम से इसका विवाह 1612 ईस्वी में हुआ। यह इसकी दूसरी व सर्वप्रिय पत्नी थी। यह नूरजहां के भाई आसफखा की पुत्री थी, जिसने शाहजहां से मुमताज व मल्लिका ए जमानी की उपाधि से नवाजी गई। मुमताज से शाहजहां की कुल चौदह संतानें पैदा हुई, जिसमें से सिर्फ सात ही जीवित बची। इसमें चार पुत्र व तीन पुत्रियां। 1631 ईस्वी में मुमताज की मृत्यु हो गई। शाहजहां ने एक हिंदू मां की संतान होते हुए भी किसी हिंदू स्त्री से विवाह नहीं किया। बाद में खुर्रम को हिसार व फिरोजाबाद की जागीर दे दी गई, जो प्रायः युवराजों को दी जाती थी। जहांगीर की मृत्यु के बाद मुगल काल में पहली बार उत्तराधिकार के लिए युद्ध हुआ था। यह युद्ध खुर्रम व शाहरयार के मध्य हुआ। 24 फरवरी 1628 ईस्वी को आगरा में अब्दुल मुजफ्फर शिहाबुद्दीन मोहम्मद साहेब किराने सानी की उपाधि के साथ खुर्रम का राज्याभिषेक हुआ। शाहजहां का काल मुगल काल के स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है। एल्फिंस्टन, मोरलैंड, ट्रेवनियर, कफी खां, राय भारमल इत्यादि विद्वान इस मत से सहमत हैं। डॉक्टर एस आर शर्मा ने इसके काल को स्पष्टता स्वर्ण युग माना है।
एल्फिंस्टन तो शाहजहां के काल को संपूर्ण भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहते हैं, परंतु कुछ इतिहासकार इस मत से संतुष्ट नहीं हैं। वे कहते हैं कि शाहजहां जैसा महान प्रतापी सम्राट पहले कभी पैदा नहीं हुआ था। मानुची ने उनकी न्याय व्यवस्था को निष्पक्ष मानते हुए उनकी प्रशंसा की है। वहीं लेनपुल ने तो अकबर के काल को ही मुगल काल का स्वर्ण युग माना है। शाहजहां का काल स्वर्ण युग था या नहीं, इसके बारे में ए एल श्रीवास्तव का मत सर्वमान्य है। उनके अनुसार शाहजहां का काल मुगल इतिहास का स्वर्ण युग नहीं था, बल्कि कला और कला में भी वास्तुकला के संदर्भ में स्वर्ण युग था। सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में औरंगजेब ने शाहजहां को आगरा के किले में नज़रबंद कर सत्ता अपने हाथों में ले ली, जहां आठ वर्ष बिताने के बाद सोलह सौ छाछठ ईस्वी में उनकी मृत्यु हो गई। इन आठ वर्षों तक शाहजहां की पुत्री जहां आरा ने अपने पिता की देखभाल की और राजमहल से पूरी तरह से अलग हो गई। शाहजहां की मृत्यु के बाद ही वह सार्वजनिक जीवन में वापस आ सकी। उसने पिता पुत्र के बीच सुलह कराने का भरसक प्रयास किया, परंतु जब वह असफल रही। इन आठ वर्षों में औरंगजेब ने एक भी बार अपने पिता से मिलने का प्रयास नहीं किया। मृत्यु के बाद भी उसने अपने पिता के जनाजे को कंधा नहीं दिया। शाहजहां की अर्थी नौकरों और हिजड़ों ने उठाई। 6 सितंबर सोलह सौ सत्तावन ईस्वी को जब शाहजहां बीमार पड़ा तो शाहजादों में उत्तराधिकार का युद्ध प्रारंभ हुआ। बादशाह के जीवित रहते उत्तराधिकार के लिए लड़ा गया मुगल काल का पहला उदाहरण था। इस युद्ध में भाग लेने के लिए सर्वप्रथम शाह शुजा ने जनवरी सोलह सौ अट्ठावन में राजधानी की ओर कूच किया। इस युद्ध में भाग लेने वाले शाहजादे एक ही मां मुमताज की संतान थे। उत्तराधिकार के क्रम में कुल पांच युद्ध लड़े गए। पहला युद्ध बहादुरपुर की लड़ाई फरवरी सोलह सौ अट्ठावन, दूसरा धरमट का युद्ध अप्रैल सोलह सौ अट्ठावन, तीसरा सामूणगढ़ की लड़ाई आठ जून सोलह सौ अट्ठावन, चौथा खजुआ युद्ध जनवरी सोलह सौ उनसठ, पांचवा देवराय का युद्ध मार्च सोलह सौ उनसठ।
शाहजहां काल में कुछ विदेशी आए थे। पहला फ्रांसीसी यात्री ट्रेनियर ने पूर्व की सात यात्राएं की थी, जिनमें छह शाहजहां और औरंगजेब के काल में ही की। यह पेशे से जौहरी था। इसकी यात्राओं में इसका साथी दौलेय डालानंद भी साथ था। ये बताता है कि ताजमहल के निर्माण में बीस हजार मजदूर लगे। फ्रांसीसी बर्नियर ने सोलह सौ छप्पन ईस्वी में भारत की यात्रा की और बारह वर्षों तक भारत में रहा। यह पेशे से चिकित्सक था। ये जब अहमदाबाद पहुंचा तो दारा शिकोह से मिला। इसी ने दारा शिकोह की हार के बाद उसे दिल्ली की सड़कों पर घुमाए जाने का आंखों देखा विवरण दिया है। इसने मुगल शहरों को शिविर नगर की संज्ञा दी। यह कहता है कि भारत में धार्मिक शिक्षा के लिए मदरसों के अलावा शिक्षा का कोई केंद्र नहीं है। पीटर मुंडी इटली से आया एक यात्री था। इसने शाहजहां के काल में दक्कन व गुजरात में पड़े भीषण अकाल का आंखों देखा विवरण दिया। मानुची इटली से आया एक यात्री था जो शाहजहां के पुत्रों के बीच हुए उत्तराधिकारी युद्ध का प्रत्यक्षदर्शी था। यह दारा शिकोह की सेना में तोपची भी रहा। बाद में जयसिंह की सेवा में चला गया। यहाँ सोलह सौ पैंसठ ईस्वी की पुरंदर की संधि में भी शामिल था। संधि के बाद शिवाजी ने इसे अपनी सेना में भर्ती होने का प्रस्ताव दिया, परंतु इसने यह प्रस्ताव अस्वीकार कर दिया। इसकी मृत्यु मद्रास में हो गई। माल्डेलिस्लो ने 1638 में भारत की यात्रा की। यह जर्मनी का यात्री था। शाहजहां के बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। शाहजहां ने मुगल साम्राज्य की राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की। मुगल काल में शाहजहां के समय ही सर्वाधिक किसान विद्रोह हुए। सोलह सौ उनचास ईस्वी को कांधार हमेशा के लिए भारत से छीन गया। शाहजहां की ही पहला मुगल था जिसने उत्तराधिकार का युद्ध कराना पड़ा था। हिंदू माँ से उत्पन्न शाहजहां ने किसी हिंदू स्त्री से विवाह नहीं किया। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ यह जानकारी आपके लिए कुछ नई रही होगी। दोस्तों, यदि मेरी इस जानकारी में कोई भी त्रुटि रही हो तो कमेंट करके अवश्य बताएं, हम उसमें सुधार करने का भरसक प्रयास करेंगे। धन्यवाद।